जी पार्ट टू स्टार्ट हो गया। तो एक्सट्रैक्ट्स बनाते हैं जी। एक्सट्रैक्ट्स का मतलब क्या है पहले तो ये समझ लें। कभी सुना है इसका नाम वैसे इंट्रो में? <clears throat> सुना हुआ है? वहां पे तो पूरी इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट बनाते थे। चलो खैर सुनो इधर, इनकम स्टेटमेंट जो है वो आपने बनानी सीखी हुई है जी, sale less cost of sale, opening, purchases, closing, इसमें भी एक दो इक्का दुक्का चीज़ें आ जाती हैं, छोड़ो उसको। उसके बाद जी कॉस्ट ऑफ सेल का टोटल जीपी, फिर add other income less expenses, और चलो सारे जहान के एक्सपेंस उसके अंदर, सैलरी, रेंट, डेप्रीसिएशन। अब ये पूरे सवाल के अंदर से अगर मैं कहूँ कि इस सवाल को देखते हुए बताओ इनकम स्टेटमेंट में क्या रेलेवेंट चीज़ जानी है, तो क्या जाना है? अब अब मैं इस डेप्रीसिएशन को भाई उधर ही रखना, मैं सिर्फ इसको ऑन करने आया हूँ, ना सुना आना मेरे पीछे। अच्छा, अब मेरे लिए तो ये पॉसिबल नहीं है कि मैं पूरी इनकम स्टेटमेंट बनाऊं जो यहाँ तक नेट प्रॉफिट तक ले जाए आपको, क्योंकि मेरे पास तो ये सारे जहान का डाटा अवेलेबल ही नहीं है। लेकिन सवाल में वो मुझसे क्या कहेगा, रेलेवेंट हिस्सा बना दो इनकम स्टेटमेंट का, यानी जो आपके सवाल से रिलेटेड हो। तो इसका मतलब पूरी इनकम स्टेटमेंट बनाने की बजाय मैं सिर्फ इनकम स्टेटमेंट की हेडिंग दूंगा और ब्रैकेट में लिखूंगा उसके एक्सट्रैक्ट्स, और सिर्फ सिर्फ उसके नीचे ये डेप्रिसिएशन शो कर दूंगा। कैसे, इधर देखिएगा, एक्सट्रैक्ट्स हम बनाने लगे हैं जी। इनकम स्टेटमेंट लिख दें या प्रॉफिट एंड लॉस लिख दें, कंप्रीहेंसिव इनकम इंशाल्लाह पढ़ाऊंगा जब, तो फिर वो नाम यूज़ करने लग जाएंगे, ठीक है जी। तो इनकम स्टेटमेंट, इनकम स्टेटमेंट जो है वो एक्सट्रैक्ट्स कैसे बनेंगे 2010 के लिए। इधर देखें, इनकम स्टेटमेंट के अंदर क्या जाना है इस पूरे सवाल में, जितना आपने वो सारा सवाल किया है, सारे सवाल में क्या जाना है? क्या ये एडिशन जाना है? क्या ये वाला अक्यूमुलेटेड डेप्शन जाना है? नहीं, सिर्फ ये वाला डेप्शन एक्सपेंस है जो यहां से क्रेडिट होकर ट्रायल में जाके एक्सपेंस बनता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब इस पूरे सवाल में से प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर जाने वाली सिर्फ एक चीज़ है और वो है डेप्रीसिएशन एक्सपेंस, और वो डेप्रीसिएशन एक्सपेंस जो है वो पीएनएल का आइटम है, एक्सपेंसेस के अंदर नजर आएगा 32.5। इधर एक्सपेंस लिख दिया तो नेगेटिव नाम भी लिखो तो काम चलेगा, लेकिन कुछ बच्चों को तकलीफ होती है कि नहीं जी नहीं, हमने तो लिखना ही लिखना है, तो लिख लें। अब ये पूरी इनकम स्टेटमेंट नहीं है, इसलिए इसके साथ आपने क्या लिख लिया, ये मतलब है एक्सट्रैक्ट्स का। ये कंप्लीट इनकम स्टेटमेंट थी, ये इनकम स्टेटमेंट का रेलेवेंट एक्सट्रैक्ट है, रेलेवेंट टू our question, ठीक है।
2009 का है।
2009 का है।
नाइन कर लो यार, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ कोई लड़ाई है मेरी जी। वैसे ही ऐसे सब आप लोग हंसते हैं, ऑनलाइन वाले इस बात पे परेशान बैठे होते हैं, आपको पता नहीं ऑनलाइन वाले बेचारों का, ठीक है ना, वो इस बात पे परेशान, बोल कुछ सक नहीं रहे होते, तो ऐसे सवाल भी सही करा दिया करो, वो बच्चे परेशान, वो समझते हैं कॉन्सेप्ट होना है पीछे भी, गलती हुई हुई हो तो कॉन्सेप्ट होगा, ठीक है। हाँ जी, ना जी, हाँ जी, समझ आती है? एक्सट्रैक्ट की समझ आ गई? एक्सट्रैक्ट किसे कहते हैं? ओके, अच्छा, अब बैलेंस शीट, बैलेंस शीट याद हो आपको बैलेंस शीट कैसे बनती थी? Balance sheet non current assets में पीपीई, फिर और भी दो तीन, फिर करंट एसेट्स में डेटर्स, इन्वेंट्री, फिर कैपिटल, फिर नॉन करंट लाइबिलिटीज़, फिर करंट लाइबिलिटीज़। अब पूरी बैलेंस शीट तो ये है जाकर बनेगी, जिसमें एसेट साइड का ये टोटल और लाइबिलिटी साइड का टोटल, और हम कहेंगे लो जी बराबर हो गया, बैलेंस शीट बन गई। पर्चे में जो नहीं होता बराबर, होना भी नहीं चाहिए, करना भी नहीं चाहिए। कितने बच्चों का हो गया था टैली? अच्छा, कितनों का नहीं हुआ था? सबका ही फिर नहीं हुआ ना जिन्होंने पीआरसी दिया इस दफ़ा। तो हमारे तो उस्ताद ये कहा करते थे जब हमें अकाउंटिंग पढ़ाते थे कि अगर बैलेंस शीट टैली ना हो तो खुशी खुशी आगे चले जाना, और अगर टैली हो जाए तो दुख करते हुए आगे चले जाना, मतलब रुकना नहीं है। अब कैश फ्लो हमारे टॉपिक में यहाँ पे आना है। वैसे बैलेंस शीट है एनपीओ के अंदर मेरी, और कैश फ्लो के अंदर कैश फ्लो स्टेटमेंट है, तो वहाँ पे जाके भी मैं ये बयान इंशाल्लाह आपको ज़रूर दूंगा कि टैली ना करे तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ के आगे चले जाना, और टैली कर जाए तो अस्तगफिरुल्लाह लाहौल वला कह के आगे बढ़ जाना, रुकना तो नहीं है। बैलेंस नहीं हुई तो होती भी नहीं है, ठीक है, छोटी सी गलती हो तो खैर। वैसे बातें पता नहीं कहाँ निकल गई। ये है जी पूरी बैलेंस शीट, लेकिन हम सवाल के अंदर ये पूरी बैलेंस शीट नहीं बना सकते, ये सारी चीज़ें तो हमें अवेलेबल ही नहीं है जो ट्रायल के अंदर होती थी। हमें तो सिर्फ ये एक आइटम चाहिए जो बैलेंस शीट के अंदर नज़र आता था, ये रेलेवेंट है हमारे सवाल से रिलेटेड, यानी प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट। लेकिन चलो आज चूंकि पहला दिन है तो मैं एसेट ही लिखूंगा, ठीक है, एसेट ही लिखूंगा। और बैलेंस शीट के फेस पर इसकी बुक वैल्यू नज़र आती है, ये आप बड़े हो गए हैं, लेकिन चूंकि आप इंट्रो वाली बैलेंस शीट बनाकर आए हैं तो बैलेंस शीट के फेस पर ही आप एसेट लेस अक्यूमुलेटेड डेप्शन कर देते थे, तो मैं भी आज वो कर रहा हूँ, ठीक है। वो अलग बात है कि इसी टॉपिक के एंड तक जाते जाते पीपी का नोट बनवा लूंगा आपको, तो फिर बैलेंस शीट जो एफ ए आर वन या एफ ए आर टू के लेवल की है या ऑनवर्ड ज़िंदगी में चलेगी, उस पर बता दूंगा कि क्या फॉर्मेट होता है। लेकिन अभी मैं सिर्फ वही काम कर रहा हूँ जो आप इंट्रो में करके आए हैं, बस थोड़ा सा उसकी ज़रा वो झाड़ पूंछ कर रहा हूँ और थोड़ा सा पता है ना नमक मिर्च लगा के, तो थोड़ा सा अपने हिसाब से भी करता जा रहा हूँ चीज़ों को। तो ये बैलेंस शीट आपने बनानी सीखी हुई है, इसको अगर मैं कहूँ कि इस सवाल के हिसाब से देखकर बताओ रेलेवेंट एक्सट्रैक्ट्स क्या हैं, तो सिर्फ क्या चीज़ नज़र आएगी इसमें? एसेट, नॉन करंट एसेट्स के अंदर ये एसेट नाम से होता तो नाम लिख लेते, ठीक है, व्हीकल, बिल्डिंग वगैरह, लेकिन नाम नहीं है तो बस एसेट ही लिख लो। तो बैलेंस शीट के अंदर नॉन करंट एसेट्स में नॉन करंट एसेट्स में हेडिंग देनी है हमने कि कौन से, कि किस हिस्से में रेलेवेंट एक्सट्रैक्ट बना रहे हैं ना, ठीक है। इसके ऊपर एक्सपेंसेस की हेडिंग मैंने इसलिए नहीं दी क्योंकि एक्सपेंसेस लिखकर आप लिख देते थे, बस एक्सपेंस ही है ना, लेकिन यहाँ पर तो एसेट करंट भी है नॉन करंट भी है, तो बताओ कौन सा है, ठीक है। तो नॉन करंट एसेट्स के अंदर एसेट कॉस्ट कितनी है एसेट की, अब ये पता नहीं है मुझे क्योंकि बैलेंस शीट के अंदर क्लोजिंग बैलेंसेस ने आना होता है, ऐसे ही है। बैलेंस शीट में क्या आता है, क्लोजिंग बैलेंस, तो क्लोजिंग बैलेंस तो है नहीं, निकालना आता है, लेजर को क्लोज करना आता है। मुझे पता है बचपन में आपने और तरतीब से पढ़ा होगा, पहले एंट्री सीखी होंगी, लेजर्स बनाए होंगे फिर, या पहले लेजर बनाए होंगे फिर उससे जनरल एंट्री सीखी होंगी। मैं तो बस आपको एक, एक लॉजिकल सा सीक्वेंस बनाता जा रहा हूँ, जहाँ पे किसी चीज़ की जरूरत पड़ती है मैं कहता हूँ चलो आप वो, वो निकाल लेते हैं। मैंने लेजर नहीं बैलेंस किए, मैं आ गया बैलेंस शीट बनाने। बैलेंस शीट बनाने आया, इनकम स्टेटमेंट तो बन गई for the year figure given थी, ठीक है, लेकिन बैलेंस शीट बनाने के लिए मुझे क्लोजिंग बैलेंस चाहिए था, अब वो नहीं था, मैंने कहा चलो आओ चलते हैं निकाल लेते हैं, ठीक है। मसला क्या है, तो एसेट का अकाउंट ये भी, ये भी बस आज ही मैं कर रहा हूँ ऐसे टोटल वाला ये जो लिख रहा हूँ, कल डबल लाइन लगेगी बस। आपने पर्चे में अगर लेजर रिक्वायर्ड हो तो ऐसे पूरा लिखना है, वरना आप भी वैसे ही करना जैसे कल से मैं करूंगा। इकतीस दिसंबर 2009, ये लेजर की बैलेंसिंग आती है ना, डेबिट साइड हैवियर थी क्रेडिट साइड से, तो जो डेबिट साइड का बैलेंस था वही क्रेडिट साइड पे लिखा हमने, और दोनों साइड्स को बैलेंस कर लें उसके लिए पाँच सौ रुपया इधर कम पड़ रहा है, वो पाँच सौ यहां पर डाल दिया, और इसको हमने कहा था क्लोजिंग बैलेंस या कैरी डाउन बैलेंस भी कहते थे, ठीक है जी, सीडी बैलेंस। ये बैलेंसिंग फिगर हमने निकाली। ये कुछ कुछ याद आ रहा है, अल्लाह करे बस ये याद आ रहा है, ऐसे ही याद रहे। तो ये क्लोजिंग बैलेंस है एसेट्स का, यानी एज ऑन इकतीस दिसंबर नौ हमारी ऑर्गेनाइजेशन के पास, बाबर आजम के पास टोटल पाँच सौ रुपए के एसेट्स पड़े हैं। तो ये क्या है, कॉस्ट, ठीक है, आगे बढ़े। उसके बाद ये एसेट 500 की कॉस्ट पे पड़े हैं, लेकिन कुछ इस्तेमाल हो चुके हैं, इसलिए ये अभी भी 500 ही बुक वैल्यू नहीं शो कर रहे होंगे। यानी ये खरीदे, कॉस्ट का मतलब क्या है, खरीदे 500 के थे, लेकिन ये कुछ अरसा इस्तेमाल हो गए, इनसे कुछ फायदा हम ले चुके, तो क्या अभी भी इनको किताबों में 500 पर नजर आना चाहिए? ये सही नहीं है। इन्होंने जितनी, जितना फायदा दे दिया डेप्रिसिएशन, या यूं कह लीजिए जितनी वैल्यू लूज कर दी, उसको इनकी कॉस्ट में से माइनस करके इनको बुक वैल्यू पे शो करना है। तो उसके लिए हम बचपन में क्या करते होते थे, इस एसेट की इस कॉस्ट में से, ये क्या है जी, एसेट की, ये माइनस कॉस्ट नहीं है, मैंने कहा ये एसेट की कॉस्ट, ओके, ठीक है। अच्छा, लेस क्या कर देते थे इसमें से, तो कॉस्ट में से अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे बत्तीस इशारिया पाँच, तो आपके पास क्या नजर आएगा, 467.5। ये क्या है जी, हमारी बुक वैल्यू। तो ऐसे नहीं करेंगे हम, तो forty six, four sixty seven point five ही डायरेक्ट शो किया करेंगे यहाँ पे बैलेंस शीट में। लेकिन चलो बचपन में आप ये करके आए ना, इतना कर लेते थे आप, plus minus plus minus plus minus और एंड पे टोटल कर लेते थे, सहूलत थी ना वहाँ पे। यहाँ पे नहीं है। एफ ए आर टू में जो बैलेंस शीट बनाओगे उसके अंदर इसकी इजाज़त नहीं है, बल्कि एफ ए आर वन में सिखा दिया जाएगा कि आई ए एस सिक्सटीन से रिलेटेड जितने भी आइटम्स हैं प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट के, उनका अलग से नोट बनेगा और वहां से टोटल होकर एक फिगर निकलकर बैलेंस शीट के फेस पर आएगी। लेकिन ये इंशाल्लाह बारहवें तेरहवें लेक्चर में जाकर बताऊंगा, फिलहाल नहीं, फिलहाल चलने दें जैसे चल रहा है। ओके जी, इसको क्या कहते हैं जी, एसेट ही है, लेकिन एसेट किताबों में नजर किस पे आएगा, कॉस्ट पे नहीं नजर आएगा, बुक वैल्यू पे नजर आएगा। यहां तक कोई मसला? चलें आगे। ओके, नेक्स्ट ईयर आया। अच्छा सॉरी, ये कैसे आपने निकाल लिया, इसका तो बैलेंस ही नहीं था, पहले बैलेंस तो करवाओ। हद हो गई, कितने शरारती हो गए हो आप लोग। मैंने कहा अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन माइनस करनी है, तो आपको कहना चाहिए था उसका तो बैलेंस ही नहीं है हमारे पास, नहीं था ना, तो लेजर को बैलेंस करके निकालना था ना। ठीक है जी, बत्तीस इशारिया पाँच। अच्छा जी, बत्तीस इशारिया पाँच दोनों साइड पर लिखा, क्रेडिट साइड हैवियर थी, बैलेंस ही फिगर डेबिट साइड पर लिख दी इकतीस दिसंबर नौ पर, और यही हमारा क्लोजिंग बैलेंस था। इसका भी क्लोजिंग बैलेंस बत्तीस इशारिया पाँच ही है, लेकिन मैंने इसको बैलेंस करना मुनासिब ही नहीं समझा, जरूरत ही नहीं थी, करना है तो कर लो। इसका भी क्लोजिंग बैलेंस हो सकता है, लेकिन मैं ज़्यादा बेहतर यूं समझूंगा कि इसके बारे में हम यूं लिख दें कि ये तो कहाँ चला गया है, इनकम स्टेटमेंट में, या क्लोजिंग भी लिख सकते हैं आप यहाँ पे, बिल्कुल लिख लें, लेकिन उस क्लोजिंग का मतलब क्या होगा, ट्रायल में चला जाना, ठीक है ना। चलें बहरहाल ये डेप्शन एक्सपेंस हो गया क्लोज, ये लेजर भी क्लोज हो गया, ठीक है। ये बत्तीस सीधा हम कहाँ ले गए थे, इनकम स्टेटमेंट में। अगर क्लोजिंग लिखना है तो क्लोजिंग भी लिख सकते हो, कैरी डाउन लिख दो इसको भी, परेशान नहीं होना। ये लो कैरी डाउन लिख देते हैं, सबको, सब लेजर्स को हमने क्लोज कर दिया। ये चूंकि एक्सपेंस था तो ये क्लोज कहाँ पे हुआ है जाके, पी एन एल के अंदर, ठीक है। और ये दोनों बैलेंस शीट के आइटम्स थे, ये बैलेंस शीट के अंदर आ गए। कोई मसला? चले आगे। अब अगला साल शुरू होता है। अब अगले साल में कोई बता दे सबसे पहला काम हमें क्या करना चाहिए, क्लोजिंग बैलेंसेस को ओपनिंग लिखना चाहिए। सबसे पहला काम ये करें, क्लोजिंग बैलेंसेस को ओपनिंग बनाएं, ठीक है। तो यकम जनवरी दो हज़ार दस ब्रॉड डाउन पाँच सौ टणो जी, इधर ओपनिंग इधर लिखेंगे, क्रेडिट बैलेंस है। क्रेडिट बैलेंस ओपनिंग होगा तो क्रेडिट साइड पर आएगा। ये बैलेंसिंग ऑफ लेजर के वक्त क्लोजिंग बैलेंस ऑपोजिट साइड पे लिखा जाता है, सिर्फ लेजर को बैलेंस करने के लिए। इस बैलेंस के इधर लिखे होने का मतलब ये नहीं है कि ये क्रेडिट बैलेंस है, ये बैलेंस डेबिट का था, ये वजनी साइड थी, बैलेंस करने के लिए इधर लिखा गया, तो ये क्रेडिट बैलेंस नहीं है, ये डेबिट बैलेंस है। इसलिए जब ओपन किया तो अपनी नॉर्मल साइड पे आया। ऐसे ही ये क्रेडिट बैलेंस है, तो जब इसको ओपनिंग बनाएंगे तो ये अपनी नॉर्मल नेचर के ऊपर नजर आएगा। यकम जनवरी 2010 है, ब्रॉट डाउन 32.5, ओके डन। और उसके बाद यकम जनवरी 2010 पर ये भी ओपनिंग आ जाएगा। या अल्लाह, या अल्लाह मुझे सब्र दे दे इस रोज़े में, मुझे लिखने दिया इन्होंने रोका ही नहीं। क्या ऐसा हो सकता है? मेरे बोलने पे आप लोगों ने, आप लोगों को चीख उठना चाहिए था, सर कैसी बात कर रहे हैं, पीएनएल का आइटम एक्सपेंस हो और ओपनिंग बैलेंस, वो तो पीएनएल में क्लोज हो गया था और फिर पीएनएल में से इसका रिजल्टेंट नेट प्रॉफिट या लॉस निकला था और वो कैपिटल में क्लोज हो गया था, इसका तो वजूद ही नहीं रहता, एक प्रॉफिट लॉस किसी भी आइटम का वजूद नहीं रहता पीरियड के बाद, फॉर the year इसको बनाते हैं, इसीलिए हद हो गई। नेवर नेवर पीएनएल के किसी भी आइटम का क्लोजिंग बैलेंस अगले पीरियड में ओपनिंग नहीं बनता, बल्कि वो क्लोजिंग पीएनएल में क्लोज हो जाता है। या तो आप लोग सोए हुए थे, या आप लोगों ने इस बात की परवाह नहीं की, और या आपको बात समझ ही नहीं आई। क्या वजह थी? क्या आपको ये बात नहीं पता थी? पता थी, फिर सोए हुए होंगे। इतना बड़ा गुनाह है कबीरा होने दिया अकाउंटिंग का आपने। भाई याद रहेगा, वो दोनों ओपनिंग बने, ये ओपनिंग नहीं, कभी भी नहीं। पीएनएल का कोई भी आइटम हो उसका क्लोजिंग बैलेंस ओपनिंग नहीं बनता, उसका बैलेंस क्लोज होता है पीएनएल में। पीएनएल से वो फिगर नेट प्रॉफिट या लॉस रिजल्टेंट बन के क्लोज हो जाती है कैपिटल के अंदर। यानी इनकम्स एक्सपेंसेस क्लोज होते हैं पीएनएल में, और पीएनएल का रिजल्टेंट नेट प्रॉफिट या लॉस वो क्लोज होता है कैपिटल में जाके, और अगले पीरियड के अंदर कोई ओपनिंग नहीं होता पीएनएल के अंदर, वो कैपिटल में एडेड होता है। पीएनएल अगले पीरियड में फिर फॉर द ईयर बनता है, फिर for the year incomes expenses उसमें आती हैं, और फिर नेट में प्रॉफिट या लॉस निकलता है, और फिर वो जाकर कैपिटल में ऐड या लेस होता है, और ये कहानी चलती रहती है। इनकम स्टेटमेंट इसीलिए for the year. Balance sheet का हर आइटम जो है वो दायमी होता है जब तक हमारे पास रहना है, ठीक है, फॉर द ईयर नहीं होता, वो एज ऑन होता है। तो वहां पर बैलेंसेस क्लोजिंग जो होंगे वो अगले पीरियड में ओपनिंग बनेंगे। वो सही है, वैसे मायूसी हुई है मुझे, आपको ऐसे रोड़ा डाल देना चाहिए था। की कर देता है सर जी, ये की कह रहे हो तुसी, पता नहीं कहाँ थे आप लोग। लगता है रोजे में इस वक्त ठंडी हवा, दोपहर का time. I know, I know, you know, I know. Okay ji, opening बन गया, ओपनिंग बन गया। ओके, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्या है जी, अब इस साल के अंदर कोई ट्रांजैक्शन है ना भी हो तो ये अगले साल का लेजर बन सकता था, सिर्फ डेप्रिसिएशन निकाल लेते, लेकिन अगले साल की ट्रांजैक्शन है, ट्रांजैक्शन इज, ट्रांजैक्शन है। यकम सितंबर 2010 को 500 का एक और एसेट खरीदा बाबर ने, यकम सितंबर, तो अगले साल की एंट्री है। ये 2009 की जर्नल एंट्रीज चल रही थी और यहां से ऑनवर्ड्स 2010 की एंट्रीज चल पड़ी, ठीक है। अब ऊपर वो मैंने अलग से हेडिंग नहीं दी, जगह नहीं थी, ठीक है। 2009 की एंट्रीज और ये जनाब 2010 की एंट्रीज चल पड़ी। भाई आपको नज़र ना भी आए तो मैंने बता दिया ये, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ है 2010। चलो बहरहाल ये एंट्रीज तो नज़र आ रही है ना, ये एरिया मैंने छोड़ा होता है आप, आप लोगों के लिए, लेकिन 3 से आगे ना बैठना, फिर ये भी नज़र आना मुश्किल हो जाता है। अच्छा जी, अब 1 9 10, 1 9 10 एसेट खरीदने की एंट्री अगले साल बदल जाएगी क्या? वही रहेगी, asset debit cash credit, narration वही है इसलिए दोबारा नहीं लिख रहा। कितना है? 500। नेक्स्ट डेप्रिसिएशन, लेकिन अब डेप्रिसिएशन के लिए एक मसला और आ गया। डेप्रिसिएशन करते हुए हम 500 को लेकर चले, बिल्कुल पिछले सवाल की तरह से 500 को ही लेकर चले। एक्सट्रैक्ट्स पता लग गए किसे कहते हैं? अच्छा जी, हम लेकर चले उसी 500 को, तो एक मसला आया, इसी को मैं बढ़ा रहा हूँ, इसी वर्किंग को, ठीक है। फॉर द ईयर एंडेड 31 दिसंबर 2010। तो सिर्फ एडिशंस के ऊपर डेप्रिसिएशन नहीं, एडिशन तो इस साल का एडिशन सिर्फ 500 कहलाएगा। जो पिछले साल में 200 और 300 के दो एसेट्स आए थे, यानी टोटल 500 के, वो एडिशन नहीं है। आप देख लो, लेजर भी आपको यही बात बता रहा है, आप इसको कभी भी एडिशन नहीं कह सकते। हाँ, अगर यकम जनवरी 10 को ही कोई एसेट खरीद लें, खरीदा है इस साल में, तो वो एडिशन कहलाएगा। ये बीडी का मतलब ही क्या है, पिछले साल का क्लोजिंग था जो इस साल का ओपनिंग बना है, तो ये तो एडिशन है ही नहीं। इसका मतलब ये जो आप एंट्री करेंगे, चलो पहले एंट्री भी कर ही देते हैं साथ जी, एसेट डेबिट, एसेट डेबिट और दिमागों के अंदर कैश क्रेडिट, 1 9 10। अब मसला क्या है? मसला ये है कि पिछले साल में तो कुछ ओपनिंग था ही नहीं, सिर्फ दो एडिशंस थे, आपने उनको उठाया था और उठाकर डेप्रिशिएट कर दिया था। लेकिन यहां पर क्या मसला है, ओपनिंग भी तो है।
है नहीं है? वो है कि नहीं है? अब ओपनिंग एसेट्स को सबसे पहले डेप्रिशिएट करना है, एडिशन वाले तो बिल्कुल उसी तरह से हो जाएंगे, ठीक है। अब ओपनिंग एसेट्स को डेप्रिशिएट करना है तो यहां पर सवाल पैदा होगा मेथड कौन सा है, और स्ट्रेट लाइन की खसूसियत क्या बताई थी, हर साल डेप्रिसिएशन सेम या हर साल फॉर्मूला सेम, या आज एक और बात ज़रा अगले कदम पे जाकर बोल दूं, हर साल रेट ने कॉस्ट पे लगना है। अभी दूसरा मेथड पढ़ाया ही नहीं है, दूसरा मेथड पढ़ाऊंगा तो आपको उसमें पता लगेगा कि अगला सब्सिक्वेंट ईयर जब आता है रिड्यूसिंग बैलेंस के अंदर तो रेट ने कॉस्ट पे नहीं लगना होता, बुक वैल्यू पे लगना होता है। तो जब वो मेथड आएगा तब मसला पड़ेगा ना, फिलहाल तो सुकून चल रहा है, एक ही मेथड पड़ा है और उसमें रेट ने किस पे लगना है, कॉस्ट पे लगना है। तो ओपनिंग एसेट्स को सबसे पहले डेप्रिशिएट करें। ओपनिंग एसेट कितने के पड़े हैं जी, 500 के। तो सबसे पहले इन ओपनिंग एसेट्स को डेप्रिशिएट करते हैं। तो पहला काम करेंगे हम, डेप्रिसिएशन के अंदर लिखेंगे ऑन ओपनिंग एसेट्स, ठीक है। पिछले साल ये कोई नहीं था, ये यहाँ पे फिगर कोई नहीं थी क्योंकि कोई ओपनिंग एसेट था ही नहीं, इस साल है, ठीक है। तो सबसे पहले ओपनिंग एसेट्स को डेप्रिशिएट करना है। और एक अंग्रेजी में जुमला लिख रहा हूँ जो आगे चल के डिस्पोजल में काम आएगा, फिलहाल तो मसला कोई नहीं है, ठीक है। हमने क्या करना है जी, स्ट्रेट लाइन मेथड है ना, तो स्ट्रेट लाइन मेथड के अंदर cost of all opening assets, cost of all opening assets लेने हैं, और अगर कोई रेजिडुअल वैल्यू हो तो उसको माइनस कर देना है, और ठीक है, लेकिन नहीं है इसलिए मैं अब लिख नहीं रहा, मजीद ऐसे अब उलझेंगे, ठीक है। तो opening cost of all opening assets, इसको मैं आसानी के लिए यूं लिख दूं, opening cost of all assets, cost of opening assets है ना, तो उसको मैं अगर यूं लिख दूं opening cost of all assets, तो मतलब तो वही ना आ गया, कॉस्ट एसेट्स की कॉस्ट, सारे एसेट्स की कॉस्ट ओपनिंग डेट पर खड़े होकर, ठीक है। तो ओपनिंग एसेट्स की कॉस्ट ओपनिंग डेट पर पड़ी होगी ना, ठीक है। ये opening cost of all assets है, इसके ऊपर आपने क्या करना है जी, रेट लगा देना। ये जुमला आहिस्ता आहिस्ता हमारा अब इवॉल्व होता चला जाएगा, जब डिस्पोजल आएगा, जब रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड बदलेगा, तो इसी जुमले को हम चेंज करते जाएंगे, यही इवॉल्व होता जाएगा हमारा। तो बेसिक बात ये इसलिए लिख ली हमने, ठीक है। अच्छा, बस एक दो दिन लिखेंगे, जब याद हो जाएगा उसके बाद फिर डायरेक्ट लिखा करेंगे, पर्चे में थोड़ा ही करना है, ओके। तो opening cost of all assets पर रेट लगाएंगे और फ्रैक्शन लगाएंगे।
फ्रैक्शन लगाएंगे? नेवर, नेवर। ओपनिंग एसेट्स की यही खूबसूरती है कि इस पर कभी फ्रैक्शन नहीं लगेगा, और इस, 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 इस जगह पर कभी फ्रैक्शन नहीं लगेगा, क्योंकि ओपनिंग एसेट्स इस, इस लाइन में हम सिर्फ उन एसेट्स को रखते हैं जो साल के पहले दिन भी हमारे पास थे, साल के आखिरी दिन भी हमारे पास होंगे। यानी मैं अगर आज तो अब नहीं टाइम बचा, कल डिस्पोजल करवाऊंगा तो डिस्पोज होने वाला एसेट अगर पूरा साल हमारे पास नहीं रहा, नहीं रहता ना, उधर में दौरान साल निकल जाता है, तो हम उसको यहाँ से निकाल बाहर फेंकेंगे। वो कैसे करेंगे वो इंशाल्लाह कल दिखाऊंगा। ओपनिंग एसेट्स में सिर्फ वो एसेट्स, ओपनिंग डेप्रिसिएशन सिर्फ यहां पर सिर्फ उन एसेट्स की डेप्रिसिएशन लेनी है जो साल के पहले दिन से साल के आखिरी दिन तक हमारे पास मौजूद रहें। गॉट इट? ठीक है, चलो फिलहाल तो डिस्पोजल आज है नहीं। तो opening cost of all assets कितनी है जी? 500 इंटू रेट क्या है, और कोई फ्रैक्शन नहीं लगाना। यहां पर लिख लो अपने लिए, never apply fraction here, never apply fraction here. कहां हेयर? हेयर, हेयर, यानी ओपनिंग एसेट्स की डेप्रिसिएशन जहां निकालोगे वहां कभी फ्रैक्शन नहीं लगना। ये बात ऐसे याद रख लोगे ना तो फिर आप खुद ही ऐसा किसी एसेट को यहां नहीं आने दोगे जो साल के पहले दिन से साल के आखिरी दिन, यानी पूरा साल हमारे पास ना रहा हो। ठीक है, और सही है। चलो हाँ जी, आंसर पाँच सौ इंटू टेन पचास। ओके नेक्स्ट, उसके बाद क्या है जी, आगे वही नॉर्मल ऑन एडिशंस। एडिशन एक हुआ है और वो लेजर में नजर आ रहा है 500। सवाल की तरफ क्यों जाएं, और डेट भी नजर आ रही है 1 9 10, यानी कि सितंबर में आया, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, हमारे साल में 4 महीने इस्तेमाल हुआ। ठीक है, तो एडिशन की कॉस्ट क्या है 500, इंटू रेट कर दो, माइनस जीरो अब मैं नहीं कर रहा, बस ठीक है समझा दिया एक बार। सवाल में होगी तो माइनस करेंगे, क्योंकि अगर सवाल में होती तो यहाँ पे भी माइनस करते, opening cost of all minus residual value into rate. और ठीक है, सही है ना, तो बस ठीक है, एक बार बता दिया आपको, जरूरत नहीं है, अब नहीं है तो ना, ना लिखा गए। ओके जी, 500 इंटू 10% इंटू फोर बाई ट्वेल्व जी 16.7 कर लूँ, कुछ थोड़ी सी तो माफ़ी दे दो ना, अब मैंने अगर राउंड नहीं किया तो एक, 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 एक डिजिट राउंड कर लिया। स्लो पॉइजन दे रहा हूँ ना आप लोगों को, आहिस्ता आहिस्ता महसूस भी नहीं हो रहा यार, 1000 वाला सवाल भी करा लिया, राउंडिंग भी शुरू हो गई है, लेकिन मैंने कहा अभी एक डेसिमल तक लेके चल रहे हैं, ठीक है ना। तो 16.67 था, तो 6 के आगे पॉइंट फाइव, फाइव से ऊपर की फिगर थी तो हम राउंड अप करके ले आए, ठीक है ना जी। नहीं समझ आई? नहीं तो मैं 6 7 लिख देता हूँ। श्योर जी। टोटल सिक्सटी सिक्स पॉइंट, अभी भाई फिर वो सिक्स सेवन बोल रहा है, आप देख लो फिर, अब छेड़ रहा है अब मुझे ये जी। Sixty six point six seven seven जी, ये क्या है? डेप्रिसिएशन एक्सपेंस है फॉर द ईयर इकतीस दिसंबर दो हज़ार दस। तो इसकी एंट्री क्या होगी? इसकी एंट्री भी वही होगी जो अभी पिछले साल एंट्री की थी, डेप्रिसिएशन की हर साल एंट्री यही होती है। तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार दस पर एंट्री होगी डेप्रीसिएशन एक्सपेंस डेबिट और एक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन क्रेडिट। तो डेप्रीसिएशन ऑफ दो हज़ार दस रिकॉर्डेड, ठीक है जी, sixty Six point seven.
Sixty six point seven.
लें जी, एंट्रीज आर डन। तो ये दूसरी एंट्री भी करवा दें जी, डेप्रीसिएशन एक्सपेंस डेबिट 66.7 से और अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन क्रेडिट 66.7। अब दोनों जगह पर लिख लें इकतीस दिसंबर दस। वैसे तो दूसरा लेजर बनाना ही नहीं था, लेकिन चलो आज ज़रा पहला दिन था मैंने बना दिया। डेप्री क्योंकि डेप्रीसिएशन की वो फिगर क्लोजिंग बैलेंस तो है नहीं जो ओपनिंग बने, डेप्रिसिएशन की फिगर तो यहाँ भी नज़र आ रही है, देख लो, तो इसलिए हमें उसकी ज़रूरत ही नहीं। अगर रेलेवेंट लेजर्स कहे ना तो हम सिर्फ वही दो बना देते हैं, इसलिए ये बनाते ही नहीं साथ डेप्रिसिएशन एक्सपेंस, कि ये बीच में कवर हो जाता है क्योंकि डेप्रिसिएशन के, ठीक है ना, सही है, आज बनाया बहरहाल जी। आ, उसके बाद यहाँ पर लिख लो एक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन इकतीस दिसंबर दो हज़ार दस। लो जी, ये क्लोज हो जाएगा और पी एन एल के अंदर चला जाएगा इकतीस दिसंबर दो हज़ार दस पर। बैलेंसिंग लिख लो, कैरी डाउन का मतलब है carry down to trial, trial से निकल के जाएगा इनकम स्टेटमेंट में और वहाँ से डेड हो जाएगा, फिर ओपनिंग नहीं बनना। कोई बच्चे कहते हैं ना ये कैरी डाउन लिखे हमें आदत है, तो उसका मतलब है ट्रायल। और कुछ कहते हैं हम जहाँ से पढ़ के आए वहाँ पे यहाँ पी एन एल लिखते थे, आप सी डी लिखते हैं तो हमें लगता है ये बैलेंस शीट आइटम है, तो भाई उनके लिए अर्ज कर रहा हूँ कि इस सी डी का मतलब है सी डी टू ट्रायल, वहाँ से पी एन एल, वहाँ से डेड, प्रॉफिट या लॉस बनकर, ठीक है ना, और अगले साल इसका ओपनिंग नहीं आएगा, ठीक है ना। तो सी डी लिखना चाहें सी डी लिखें, इनकम स्टेटमेंट लिखना चाहें इनकम स्टेटमेंट लिखें, मुझे कोई मसला नहीं है, मैं सी डी लिख दिया करूँगा। एक्सपेंस का लेजर ऐसे बनेगा ही नहीं है डेप्रिसिएशन एक्सपेंस जी। उसके बाद ये सारा कुछ ही क्लोज कर दो। अब इकतीस दिसंबर दो हज़ार दस पर इसको बैलेंस करना है जी, तो इधर हज़ार का बैलेंस हो गया। ये डिब्बे शिब्बे आज ही बन रहे हैं बस, कल से कोई नहीं बनने इंशाअल्लाह, अगर ज़िंदगी रही तो।
पिछली बार ऐसे ना बंदा कभी क्या ही देता है यार, अगर ज़िंदा रहा तो ये काम करा दूंगा, तो बच्चे कहते थे सर बेशक मर जाना लेकिन सिलेबस तो पूरा करा लो। तो सही बात कर रहे थे वो कि सिलेबस तो पूरा करवाना है लेकिन अब मरने के टाइम तो पूरा। और देखो ये स्टाम्प करा के नहीं ना आया जी। हज़ार, आपके कुछ ऐसे जज्बात होंगे लेकिन अब मैं क्या कहूँ आपको, ज़िंदा रहा तो इंशाल्लाह पूरा करा दूंगा, जाहिर सी बात। अच्छा जी, हज़ार रुपया कॉस्ट एसेट का क्लोजिंग बैलेंस आ गया, ठीक है। उसके बाद अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन, ये क्योंकि आज तक की डेप्रीसिएशन है ना, तो ये भी इकट्ठी होकर बढ़ती चली जा रही है एज ऑन बैलेंस है ना, वो तो फॉर the year सिर्फ उसी साल का आ रहा होता है, ये इकट्ठा होता चला जाता है एज ऑन जी
Ninety nine
point two, ninety nine point two और नाइन्टी नाइन पॉइंट टू ही आ गया क्लोजिंग बैलेंस इकतीस दिसंबर दस। तो एक्सट्रैक्ट्स में ले आए इनको अब चीज़ों को दो हज़ार दस। ये I S one की प्रेजेंटेशन, I S one ये कहता है रिसेंट साल पहले हो और उसका कंपैरेटिव, कंपैरेटिव होता है इमीडिएटली प्रीसीडिंग ईयर। जब लफ्ज़ लिखा हो ना फलां साल के लिए ये बनाओ इंक्लूडिंग कंपैरेटिव, तो कंपैरेटिव का मतलब होता है जो साल रिक्वायर किया उसका इमीडिएटली प्रीसीडिंग पिछला साल। तो अगर दस और नौ मांगे हैं तो आपने एक्सट्रैक्ट्स में पहले दस शो करना है, ठीक है ना। ये I S one की प्रेजेंटेशन ऐसी ही है। बाहर लगा कोई नौ दस कर भी देता है तो खैर थोड़ा सा नाराज़ होगा, पर ये नहीं कि फुल फ्लेज ही नंबर काट ले जी। डेप्रिसिएशन फॉर the year है सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन, ये हाले भी सिक्स सेवन थे यार, फड़ लो यार, दवाई दो यार, ना रोज़ा है ना असल में, दवाई भी नहीं ले सकता जी। दवाई लै के सहरी जानी सी ना जी। नेक्स्ट एसेट हज़ार पे चला गया है, अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन 99.2 पे चली गई है और अब बुक वैल्यू बन जाएगी, बोले
Ninety nine hundred point eight three. Nine.
Ninety nine hundred point
Nine hundred.
Nine hundred point eight.
Double underline कर लें, चलें ठीक है। एक्सट्रैक्ट्स ऐसे वैसे बैलेंस शीट होती नहीं कि यहाँ पे टोटल हुआ पड़ा हो, ये टोटल करते ही नहीं हम, तो मैंने वैसे बुक वैल्यू आपको दिखा दी, ठीक है ना जी। ये बेसिक बेसिक बातें हो गई हैं। डिस्पोजल आज बिल्कुल नहीं करते, अब टाइम कम है, लेकिन एक सवाल आप करेंगे आ, अभी और फिर वो मैं सॉल्व कर दूंगा आपको अभी, ठीक है ना। उसके बाद कुछ सवाल आप होमवर्क में करेंगे, ठीक है, मुझसे ज़रा मेरी तसल्ली हो जाएगी। स्ट्रेट लाइन मेथड जो है वो ठीक हो गया आपका, होमवर्क काफ़ी सारा कर लेना फिर आज, ठीक है। कल रिड्यूसिंग बैलेंस शायद ना करें, कल इसी का ही डिस्पोजल सिखा दूंगा मैं, फिर परसों रिड्यूसिंग बैलेंस करेंगे। अब अल्लाह करे वो इंट्रो वाले ख़वातीन हज़रात आ जाएँ अब कल तक, ठीक है।
Yes, sir.
अगर वो ना आए तो हो सकता है कल फिर मैं रिड्यूसिंग बैलेंस करना तो परसों है ना वो भी, लेकिन ज़्यादा मज़ा तो ऐसे ही आता है, शायद मैं करवा ही दूँ डिस्पोजल। तो बता देना जो जान पहचान वाले हों कि पर्चा भी कल हो ना, तो कितने बजे होता होगा पर्चा? पर्चा दे के भी आ जाएंगे तो हम इंशाल्लाह उनको पालेंगे, साथ मिला लेंगे साथ, ठीक है ना। तो ख़बर फैला देना ये कि कल आ जाएं, डिस्पोजल होना है, हैं जी, इंट्रो वाला काम नहीं है वो। अच्छा जी, अ, बुक आप लोग ले ही लेंगे। चौदह पंद्रह सोलह में से चौदह पंद्रह और सोलह का तो सोल्यूशन है, सत्रह मैं एक मिनट करवा देता हूँ, अठारह उन्नीस, हाँ ये सवाल आप अभी करेंगे क्लास वर्क, और यही मैं आपको अभी करवाऊंगा भी सही, क्योंकि इसका सोल्यूशन मौजूद नहीं है। ओके, ये सवाल एक मिनट बेटा मैं कल आपको करवाऊंगा, जिसमें आपको मैं ये प्रूव कर दूंगा इस सवाल को दिखा के, थोड़ा सा मतलब प्रूव क्या करना है, बस थोड़ा सा आपको डेमोन्स्ट्रेट करने की कोशिश करूंगा कि क्यों depreciation expense debit accumulated depreciation credit की एंट्री बेहतर एंट्री है, क्यों depreciation expense debit asset credit की एंट्री बेहतर नहीं है। ये थोड़ा डेमोन्स्ट्रेट करने की कोशिश करूंगा, ठीक है ना, इस छोटे से सवाल से। फिलहाल तो आप ये फ़-, आ, ज़रा मुलाहिज़ा फरमा लें कि आप लोगों को तेरहवां सवाल मैंने करवाया है, चौदहवां जिनके पास हैंड आउट्स हैं, बुक नहीं है उनके पास ये हैंड आउट में है सवाल, ठीक है। चौदह और हैंड आउट वालों को तो इनका होमवर्क का सोल्यूशन भी नहीं मिलेगा, बुक नहीं लेंगे तो। पंद्रह तो वह ले, लेते जाइएगा। सोलह, ये तीन सवाल आपके होमवर्क में हैं। सत्रह आप अभी मुझे, सत्रह अभी आप रहने में पेंडिंग है, ये नहीं करें, ठीक है ना, छोटा सा सवाल है वैसे तो। जी बेटा, बेटा वो नंबरिंग आगे पीछे थोड़ी सी मैंने की थी, ज़रा अगला सफ़ा पलट लें, वो असल में एंड पे जगह थोड़ी सी बच गई थी, मैंने सत्रहवां सवाल वहाँ डाल दिया था मेरे ख्याल से। इधर दिखाओ मुझे, अभी आपने पंद्रह, ओए, ओ कितने पे तेरहवां करवाया है, चौदह को लिखे होमवर्क, सत्रह को पेंडिंग करें, मैंने नंबरिंग तो नहीं चेंज की हुई, सत्रह को पेंडिंग करें जो एंड पे हैंड आउट वाले, हैंड आउट वाले, ठीक है ना। हाँ, चौदह होमवर्क में है, पंद्रह होमवर्क में है, सोलह होमवर्क में है और उन्नीस होमवर्क में है। अठारह हम अभी करने लगे, ठीक है। मैं जा ही रहा था उन्नीस की तरफ, ठीक है। ये अठारह अभी क्लास वर्क है और उन्नीस भी होमवर्क है। ये होमवर्क मैंने वो सवाल दिए हैं जिनके सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं, लेकिन सॉल्यूशन साथ साथ देखने वाला जहन्नमी आई कैप के पेपर के हिसाब से, मतलब नाकाम है, जहन्नुम वाले नाकाम होते हैं, तो नाकाम हो जाएगा सोल्यूशन देखने वाला। सोल्यूशन को अपने ऊपर हराम कर लो जब तक कि एक बार सवाल कर ना लो। अब अगला सवाल आता है, जैसे कल कहा था लेंथी पेपर होता है, मैनेज करना है तो आपको टाइम में टाइम बाउंड प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अब वो टाइम बाउंड के लिए मार्क्स नहीं लिखे हुए, तो मैं छोटे-छोटे सवाल हैं, मार्क्स अपनी तरफ से लिख देता हूँ आपको, ठीक है। हैंड आउट वाले हैंड आउट में ध्यान से लिखते जाइएगा, किताब वालों के सवाल तो तरतीब में किताब के आ ही रहे होंगे, ठीक है। ये किताब वालों को बताता चलूँ, 145 पे ये सवाल हमने किया था। 146 वाला जो सवाल है इसमें आपको एसेट अकाउंट बनाना है और अक्यूमुलेशन अकाउंट बनाना है और बैलेंस शीट एक्सट्रैक्ट्स बनाने हैं। इनकम स्टेटमेंट के नहीं मांगे हुए, तो जो मांगा हुआ है सिर्फ वही कर लेना। सोल्यूशन में देखो दोनों बने हुए या एक ही है? कौन सा सवाल था? हैं? सिर्फ बैलेंस शीट बने, ठीक है, हाँ, जो मांगा हुआ सिर्फ वही बनाइएगा आप, एडिशनल करने की जरूरत नहीं। अच्छा, अब इसके लिए दो सवाल, दो साल, हाँ दो साल के लिए लेजर बनाने हैं और इतना आसान काम है कि मेरे ख्याल में इसके कितने मार्क्स होने चाहिए। ये जितना सवाल अभी हमने किया इतना सवाल हो तो ये तो मैं बहुत आराम आराम से करवाया है। एंट्रीज तो करनी नहीं है, एंट्रीज को निकाल के दो लेजर हैं और एक्सट्रैक्ट्स हैं, छोटी सी वर्किंग साथ होती है। कितने टाइम का, कितना, कितने मार्क्स तो होना चाहिए ये सवाल? मेरे ख्याल से चार नंबर इसके लिए ज़्यादा हैं, तीन कर लेते हैं। नहीं चलो चार number, four into one point eight करो, four into one point eight करो, करो करो, सेवन पॉइंट टू, आप आठ मिनट लगा लेना, चलो मेरी तरफ से आपको डिस्काउंट है। आठ मिनट में ये सवाल होना चाहिए। आज से ही इस चीज़ को अपनाओगे तो बेटा पेपर के अंदर जाकर पेपर सॉल्व कर पाओगे, वरना पेपर में एकदम से ये नहीं हो पाएगा, ठीक है। अब आपको हो सकता है ये आठ मिनट में आपसे ना हो पहला सवाल, दस बारह मिनट लग जाए, कोई बात नहीं, कीप ऑन ट्राइंग। अगला सवाल आठ मिनट में होने वाला, बारह मिनट में ये हुआ था, अगला ग्यारह में हो जाएगा, फिर दस में हो जाएगा। चलो कभी भी आठ पे नहीं होगा, लेकिन आप वो बारह तेरह से तो दस पे आ गए ना, ये भी काफ़ी है। आपने बस ट्राई करते रहना है, करते रहना है। तो ये भी चार मार्क्स का, इससे अगला भी चार मार्क्स का। हर सवाल को आठ मिनट में, चलो पहला दिन है दस मिनट में कर लेना। अब इससे ज़्यादा दस मिनट से ज़्यादा हो जाएंगे, नहीं आठ मिनट काफ़ी, आप इंशाल्लाह कर लेंगे आठ मिनट। ओके ओके डन, आठ मिनट में, ठीक है जी। कौन कौन सा सवाल दिया आपको? चौदह, पंद्रह और सोलह। चौदह के लिए भी मार्क्स यही हैं, चार मार्क्स।
तो किसी एक सवाल में टाइम थोड़ा कम लगेगा, वो कंपनसेट कर देगा। यूं समझ लो पर्चे के अंदर ये तीन सवाल आए हुए हैं, चार तिया बारह नंबरों के, बारह इंटू वन पॉइंट एट करके शुरू हो जाना अल्लाह का नाम लेके। और घड़ी, घड़ी को बार बार देखने से तो समझ नहीं आती, टाइम देखते हुए टाइम ज़ाया कर देते हैं। तो घड़ी को किस तरह से लिखना है आपने, तीन सवाल शुरू करने हैं ना, तो आपने देखना है यार पूरा एक बज गया इस वक्त, मैं बता रहा हूँ आपको सचमुच ऐसा ही है, पूरा एक बज गया। अब बारह इंटू वन पॉइंट एट करें कितना बनता है, बारह नंबर का सवाल करना हो एक, तीन पार्ट्स हैं उसके लेट से इक्कीस मिनट, तो आपने यहां पर लिखा एक इक्कीस। अब इसका फायदा ये होगा कि घड़ी पे आपको गौर से नहीं देखना पड़ेगा कितने मिनट हो गए बार बार गिनने के लिए, आप बस घड़ी पे यूं नजर डालोगे इक्कीस तक जाना है, इक्कीस मिनट तक, बस ऐसे पढ़ते पढ़ते सवाल हो गया, देखा ओ दस मिनट हो गए हैं, अब ग्यारह रह गए हैं। वो ईजी है देखना, घड़ी को इस तरह से देखना ईजी है, वरना अगर ये नहीं लिखोगे ना तो हर बार कैलकुलेटर मार रहे होगे कितने टाइम रहता सी, हुन कितना होगा, ठीक है, तो वो टाइम उल्टा लग जाएगा। ठीक है, ये तीन सवाल बारह मिनट में करने हैं और उसके बाद इससे अगला मैं आपको करवाने लगा हूँ, ये तो छोड़ दिया ना हमने सत्रहवां, तो अठारहवां अभी करने आपने पहले करना है बाय the way. और उन्नीसवां जो है इसके अंदर भी आपने, ठीक है काफ़ी हैं चार मार्क्स, यानी आप मेरे ख्याल में तो आधे घंटे का बस होमवर्क है, नीयत से करें अगर तो। मोबाइल बंद करके साइड पे रखना, ऐसी जगह पे जहां से आप उठ के उठ के आपको उठाना पड़े, इंशाल्लाह नहीं उठाओगे आप आधे घंटे तक, अल्लाह ने चाहा तो। इतना मुझे पता है अपने बच्चों की सुस्तियों का, ठीक है। सिर्फ मोबाइल ऐसे है ना, आप नीचे बैठे हो ना, अगर ज़मीन में पढ़ रहे हो हॉस्टल मिसाल के तौर पे, तो मोबाइल ऐसे बस ऐसे समझ ऐसे एसी लगाओ इसके ऊपर रख देना, बस इतना को हो के उठ के उठाना पड़े, इंशाल्लाह आधा घंटा गुजर जाएगा, नहीं उठाओगे, ठीक है। कूलर होगा, पंखा होगा, अलमारी होगी, कुरान पाक रखा होगा किसी ऊंची जगह पे, कुछ तो होएगा यार, कितने भी रख लेना। कहता एसी नहीं है, मैं नहीं रखना मोबाइल, मतलब बात ना समझना। अच्छा जी, अब आ, ये तो थी बातें उधारी सुधारी। क्या ख्याल है, आजमाइश शर्त है, क्लास में आप बैठे हो, चलो मेरा भी प्रेशर होगा, मैंने आके भी तंग भी करना है, क्या कर रहे हो ये वो। पाँच मिनट के अंदर क्वेश्चन एटीन पहले आप करेंगे, फिर पंद्रह मिनट के अंदर मैं करूंगा। मेरी तो मर्जी ना, मेरा तो पेपर पास है ना, मैं तो कर सकता हूँ ना, ठीक है। तो शुरू हो जाएं जी। पाँच मिनट ज़रा कम बोल दिए मैंने, है ना, बस पाँच मिनट नहीं तो चलो छः सात मिनट, हिम्मत करोगे तो अल्लाह कुछ भी कर देंगे आपके लिए, बस शुरू हो जाओ, शाबाश। अब मैं हाइब्रिड का चक्कर लगाता हूं, ज़रा देखता हूं कौन कौन पढ़ रहा है। एक तो आखिरी वाले भाई ने अब किताबें खोलना शुरू की हैं, और कौन है बाजियों में से सब भी पढ़ रहे हैं? नहीं, मुझे लग रहा है किसी ने अभी ये, ये दूसरी रो वाले आप ही ने अभी रजिस्टर ओपन किया है ना। मैं आ रहा हूँ अभी चेक करता हूँ सबको आके, सबका हक बनता है, हाइब्रिड वालों का भी हक बनता है, बेइज्जत हो, सिर्फ आप लोग क्यों हो?
ना एंट्री ना करें, लिखा हुआ है जो रिक्वायरमेंट है पर्चे में आ गए आप एकदम से, आपका पेपर स्टार्ट हो गया है इतनी जल्दी दूसरे ही दिन, तो जो लिखा हुआ है भाईजान अभी अभी रजिस्टर ओपन किया है, दिखाओ क्या पहले क्या किया है, ओ my God, तो जो जो सारा सवाल किया वो अच्छा हेयर स्टाइल तुमने इतना बनाया हुआ है और सवाल तुमने ये जो साफ सफा खोल के बैठते हैं ना, बड़े खतरनाक लोग।
वो नहीं किया पीछे लिए गए।
चलो शाबाश जल्दी करो, चलो आप जो आइंदा आइंदा नहीं करना ऐसे, जो हो गया सो हो गया। मैं आ तो रहा हूँ हाइब्रिड में इंशाल्लाह, कुछ भी नहीं कहूँगा आप लोगों को। अब ये देखना है कि मैं गर्ल्स वाले हाइब्रिड में पहले जाता हूँ या बॉयज वाले में, ये देखना है। वैसे मुझे पता नहीं है कि दोनों में से कौन सा है, चलो आज तजर्बा करते हैं। लो जी, रूम नंबर टू में मैं जाता हूँ दूसरे नंबर पे, वन में पहले आ गया। मोबाइल वाले भाई, ओ my God, Aamir भाई जरा बंद कर दें माइक को, चले रहने दें, बंद ना करें, इसका कुछ तो करें जल्दी जल्दी। शाबाश। ये जो है ना, ये जो अभी अभी रजिस्टर ओपन हो रहे हैं, पढ़ रहे थे ना, सही नजर आ रहा है?
जी सर जी सही है।
मेरा गुस्सा नजर आया था स्क्रीन में?
यस सर।
अच्छा वैसे आपस की बात है, फिजिकल वालों से ज़्यादा साफ नजर आता है,
अच्छी है सर, गलती से ले ली लेकिन अगली दफ़ा यही लेंगे।
है ना यार।
हाइब्रिड ज़्यादा अच्छी है।
मुझसे दूरी तुम्हें बर्दाश्त है?
नहीं नहीं सर, सर ज़्यादा पीछे बैठे दिखता नहीं है।
मुझे तो नहीं है। अच्छा, what talk is, देखिए यार, मुजाहिद से लोग होने चाहिए, पढ़ने का शौक रखने वाले। ये भाई ने अब देखो ना, रजिस्टर ही अभी खोला जब मैंने बोला, क्या वजह थी पहले, क्या था चक्कर?
पहले खोला था आपने मुझे आप देखे।
अच्छा, आइंदा तो नहीं ऐसे करोगे, चलो अब तो जो होना था हो गया है। पढ़ने आते हो ना तो पढ़ना है ना अच्छे तरीके से, हैं जी। कोई मसला? ये लड़कियों ने कोई सिस्टम लगाया होता है ताकि मैं क्लास में आके चेक ना कर सकूं, है ना? कोई मसला तो नहीं है हाइब्रिड में? है तो मैं ऑफ करके आता हूँ। चलो अब कल फिर छापा। यार बच्चों एक मसला हो गया, मैंने टाइम तो देखा ही नहीं था कि जब पाँच मिनट दे के गया हूँ। किसी ने देखा हो टाइम? अब बता देना, यूं ना करो, सचमुच मैं कह रहा हूँ।
एक बज के सात मिनट।
अब तो सात मिनट हो गए हैं, चलो तीन मिनट में ख़त्म करो आप फिर, ये ज़्यादती होगी वैसे।
भाई सवाल कर तो हर एक ने लेना है, असल ये है तेज़ी से सही करें। इतनी आसान चीज़ पे टाइम लग रहा है ना, तो फिर कुल वाला पढ़ लें। बारह का सिर्फ बना लें जी, तेरह में तो कोई एडिशन ही नहीं है, है ना। चलो तेरह का भी बनाओ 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 बनाओ, पता तो होगी कुछ भी ना हो तब भी लेजर तो बनता है, एक काम तो होता ही होता है। एक्सट्रैक्ट्स बनाने हैं, तीन मिनट इसीलिए ज़्यादा दिए हैं। मैं तब तक ज़रा ऐसे ही यहीं पे कर लेता हूँ ना, टाइम बच जाएगा लेजर लूजर बनाने का, क्योंकि इसका सोल्यूशन अवेलेबल नहीं है ना, तो वो फिर कर लेना बेहतर है, चेक हो जाएगा आप। बाकी तो होमवर्क में करेंगे, खुद ही चेक भी कर लेंगे इंशाल्लाह।
जी कोई है ऐसा बच्चा जिसने कर लिया हो सवाल? कोई एक भी बच्चा नहीं है।
सर कर लिया सर एक्सट्रैक्ट नहीं बना बस।
बना लिए हैं?
सर बनाने एक्सट्रैक्ट काम तो बना काम तो बना
बनाओ ना। गुड यार, ये तुम जो दो दो मार्कर इस्तेमाल करते हो ना, तुमने मारे जाना है। बेमौत।
सही है यूज़ कर।
सिर्फ ब्लैक बॉल पॉइंट अलाउड है, एक बात जहन में रखना।
मार्कर नहीं
ये पूछ लेना आई कैप से, तसल्ली हो जाएगी कि मार्कर या पॉइंटर अलाउड है या नहीं। हाँ लेकिन ब्लैक है और एक हो, इतना टाइम ज़ाया होता है। बहुत अच्छा है नोट्स ऐसे बनाओ, लेकिन जब घर पे प्रैक्टिस करो तो उसके लिए ज़रा ध्यान ये रखना कि एक ही पेन एक ही चीज़ हो जिससे आपने स्पीड और स्पीड काम करना है, इससे टाइम और बचेगा आपका इंशाल्लाह। ठीक है, नोट्स जैसे खूबसूरत बनाने हैं बेशक बना लो, लेकिन अंडरलाइन।
सही कल के बनाया सारे।
हाँ बहुत अच्छे नोट्स बना रहे हो ना, लेकिन पर्चे में अगर यही आदत लेके चले गए
सर नहीं स्पीड से बनाया।
फिर भी मेरा दिल है कि अब स्केल से मैं तो फुट्टा भी लगाने को पसंद नहीं करता, लेकिन अगर आपका टाइम बच जाता है, आप कर लेते हो तो एंड तक जाते जाते सोच लेंगे, वरना फिर एंड पे चेंज कर लेना इसको।
सर पेपर के अंदर टी अकाउंट ही बनाना।
आ सकता है टी अकाउंट बनाना भी, वैसे अब आता नहीं है टी अकाउंट। इस सब्जेक्ट इस, इस, इस टॉपिक का या नोट माँगता है या इस जवाब देना बेटा इसको, या इस टॉपिक से नोट माँगता है या एक्सट्रैक्ट्स माँगता है या अंग्रेज़ी में डिस्कशन।
सर वो जैसे पीरियोडिक बैलेंस।
लेजर अब नहीं माँगता, वो बचपन था, गुजर गया। जी बेटा बोले। अच्छा अच्छा, मैंने कहा सवाल है, वेरी गुड। और जी गुड, कितने बच्चे हो गए? माशाअल्लाह। हाँ जी हाइब्रिड वाले तुसी भी बच्चे ही हो मेरे, कोई न कोई जवाब ना सवाल। यार ये कैमरा चेक कराओ, ये गर्ल्स की क्लास ना बहुत पीछे पीछे ऐसे दूर तक नज़र ही नहीं आती, ये बातें अब कर रही होती हैं, पता ही नहीं लग रहा होता मुझे। ये हाइब्रिड में बैठी इसीलिए इन्होंने क्लास ही इसलिए ली है, चलो गप लगवाएंगे। अभी वहाँ पे ना मैं वैसे भी एक प्रॉक्टर का इंतज़ाम कर रहा हूँ ताकि हर बच्चे पे नज़र रहे, बच्चे डिस्टर्ब ना करें दूसरों को। जी मेरे ख्याल में शुरू कर देना चाहिए अब। चलें जी शुरू करते हैं, क्योंकि ख़त्म करेंगे तो छुट्टी मिलेगी, उससे पहले नहीं मिलनी। ओके, ये आखिरी सवाल है। कितने बच्चे अभी रहते हैं? कितने बच्चे रहते हैं? बस फिर कम ही है, मैं तीस सेकंड है ख़त्म करो। जी पंद्रह रह गए तीस में से।
Five four three two one stop writing. ये होता है क्लॉक का प्रेशर। मैंने जब पाँच सेकंड बोलना शुरू किया, अच्छे भले लिख रहे थे, लिखना ही रुक गया। तो प्लीज़ इसकी प्रैक्टिस करते रहे, इसको आपने ओवरकम करना है, ठीक है ना। चाहे पाँच सेकंड भी बोले ना रहते हैं तो आप पाँच सेकंड में भी वही काम करते रहें जो आप कर रहे थे। मैं मिसाल दे रहा हूँ आपको, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा मसला जो है, इसको डे वन से ही हमने आ, इस दफ़ा पकड़ लिया है। इसको डे वन से ही आपने ऐसे करके पकड़ लिया है। हमने छोटे छोटे सवाल भी मार्क्स लिख कर करने का सोचा है ताकि हमारी प्रैक्टिस आज से ही होने लग जाए। तो करेंगे ना घर जाके, कितने मिनट में करना है, इंशाल्लाह हो जाएंगे घर में सवाल, ठीक है। अच्छा, अब मामला इस सवाल में क्या था? सबसे पहली बात, इस सवाल को जो मैंने करवाया और इस सवाल को जो अभी आपको करने में के लिए दिया, सबसे पहला बेसिक फ़र्क ये था कि वो सवाल खड़ा ही यहाँ पे था, यानी कि इसमें ओपनिंग बैलेंसेस ऑलरेडी मौजूद थे, पहले से एसेट्स चले आ रहे थे, एडिशन नहीं है सिर्फ। इस सवाल में पहला साल था बिजनेस का, ऐसे लग रहा था ना, तो सिर्फ एडिशंस आए थे और फिर अगले साल वो क्लोजिंग ओपनिंग बना था, क्लोजिंग ओपनिंग बना था। लेकिन इस सवाल के अंदर साल शुरू हुआ है तो पहले से एसेट्स मौजूद हैं, यानी कि बिजनेस रनिंग था। तो ज़रूरी तो नहीं है कि हमें साल के, हमें पहले साल के ही, बिजनेस के पहले साल का ही लेजर बनाने के लिए दे, दरमियान में से किसी भी साल के लिए दे सकता है, तो हमें ओपनिंग बैलेंसेस से लेकर चलना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ इस सवाल के अंदर क्या है, Ehsan has provided following information as on यकम जनवरी बारह या following balances are appearing in the books of Ehsan as on यकम जनवरी बारह। तो ये ओपनिंग बैलेंसेस है, ठीक है। एसेट का भी है और अक्यूमुलेटेड थाउजेंड में करूंगा जी मैं सवाल इंशाल्लाह, ठीक है। तो यकम जनवरी दो हज़ार बारह, एक एक बारह, एसेट का ब्रॉड डाउन नौ सौ और यकम जनवरी बारह अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन का ब्रॉड डाउन। कोई ऐसा बच्चा तो नहीं क्लास में बैठा हुआ जिस जिसको ये बात ही पता नहीं लगी थी कि ये ओपनिंग बैलेंसेस हैं। फील फ्री टू कम्युनिकेट, मुझे पता तो हो कोई इस तरह का बच्चा हो, मैं ताकि उसको, और नहीं तो अकेला होएगा ना तो मैं अलग ले लूँगा, आ जाओ यार तुम्हें समझा देता हूँ कोई मसला है, लेकिन बताते रहना, ये ना हो कोई मसला, मसला तब तक बड़ा ही होता है जब तक आपके लिए वो मसला है, ख़त्म हो जाए तो फिर तो कोई मसला छोटा नहीं होता। अगर किसी को नहीं पता इस बात का तो भी पूछ सकते हैं। अच्छा जी, चलें आगे, बोलें, चलें जी, इसका मतलब कोई मसला नहीं। नेक्स्ट, डेट ऑफ परचेज है यकम मई बारह और कॉस्ट है एक सौ अस्सी। यकम मई बारह को एक एसेट खरीदा, एंट्री करेंगे एसेट डेबिट एक सौ अस्सी से और कैश क्रेडिट दिमागों में। अब वो कैश जो क्रेडिट हुआ था उसका ये इम्पैक्ट यहाँ पे एसेट अकाउंट में बता दो, ठीक है जी, एक पाँच बारह। उसके बाद जी क्या हो रहा है, इसी साल में आठवें महीने के पहले दिन एक और एसेट खरीदा है एक सौ तीस का, इसकी एंट्री क्या बनेगी एक आठ बारह पर, चलो ये तरतीब वही रखें जी, एसेट डेबिट एक सौ तीस से कैश क्रेडिट दिमाग के अंदर। अब वो इस एसेट के डेबिट के अगेंस्ट रेलेवेंट क्रेडिट क्या है, कैश, तो वो हमने यहाँ पे लिख दिया एक आठ दो हज़ार बारह। अब यहाँ पे आके एग्जाम जो, अ, इनविजिलेटर था उसने आपसे पेपर छीन लिया कि टाइम ख़त्म हो गया है, तो आपके ख्याल में आपको सिफर नंबर मिलेगा। अकाउंटिंग में ये बात याद रखिएगा, जो काम आप रिक्वायरमेंट में लिख खाए हैं उसके नंबर मिलेंगे, बल्कि थोड़ा सा तरस अगर खाए ना तो रिक्वायरमेंट में कुछ नहीं भी पहुंचा, ये वर्किंग आप पहले कर रहे थे तो ये वर्किंग उसकी रिक्वायर्ड फिगर निकाल रही है तो उसके भी कोई नंबर दे देता है। लेकिन असल तो ये बात है कि रिक्वायरमेंट में जो चीज़ें पहुंच जाएं आपकी, सवाल पूरा करना ज़रूरी नहीं है, जो पहुंच गया उस लेजर रिक्वायर्ड था, लेजर में तीन फिगर्स पहुंची हैं, अगर पॉइंट फाइव एक फिगर को पहुंच, एक फिगर वहाँ पे शो करने का नंबर था तो इसके मुझे वन पॉइंट फाइव नंबर मिल चुके हैं। ये ओपनिंग सवाल से उठाकर इधर लिखना, इसके भी नंबर होते हैं, यानी कि अगर पॉइंट फाइव की एक एंट्री है तो उस हिसाब से मेरे दो नंबर अभी तक आ भी चुके हैं। तो अकाउंटिंग बहुत आसान है, बस ये पर्चे में आपने करते रहना है सवाल को, लेकिन ये बात पर्चे में पहली बार जाके करेंगे तो कभी नहीं होगी। इसी के लिए क्लास के बाद होमवर्क, क्लास में भी आपको टाइम प्रेशर कभी-कभी ऐसे देता रहूँगा, होमवर्क भी आपने टाइम बाउंड करके करना है और सोल्यूशन को कतन नहीं देखना जब तक पूरा सवाल ना हो जाए। कहीं फंस गए हो ना सोल्यूशन करते हुए तो कुछ फिगर अज्यूम करो और सवाल पूरा कर दो, उसके बाद सोल्यूशन देखो। एक सफ़ा ज़ाया होगा, छः महीने बच जाएंगे। सफ़ा बचा लो या छः महीने बचा लो, ये आपकी मर्जी है। सफ़ा बचाते बचाते ये ना हो छः महीने लग जाए दोबारा। तो सोल्यूशन नहीं देखना, पूरा सवाल एक बार जैसा तैसा हो कर देना है। ओके करोगे ना? आजकल आसान चीज़ें चल रही हैं, यहीं से आदत बना लोगे तो मुश्किल में भी ये आदत कंटिन्यूड रहेगी। ओके सही है। अच्छा जी, अब ये दो एडिशंस हो गए, उसके बाद और कुछ नहीं है, सवाल तो ख़त्म हो गया। अब सिर्फ रह क्या गया, डेप्रीसिएशन एक्सपेंस की कैलकुलेशन और उसकी एंट्री। डेप्रीसिएशन रेट है जी ट्वेंटी परसेंट स्ट्रेट लाइन। वो बच्चे हाथ खड़ा करें जो दस परसेंट से कर गए सवाल, होते हैं एक दो हर दफ़ा इस तरह के भी, बता दें सवाल में पढ़ तो लो, रेट दस परसेंट नहीं है, यूनिवर्सल थोड़ा ही है रेट दस परसेंट। ध्यान से, ये मुझे अपने तजर्बे की बुनियाद पे अर्ज़ कर रहा हूँ कि हर अटेम्प्ट में ऐसे तीन चार बच्चे माशाल्लाह होते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, जो हैं आज वो शर्म ना करें, हर दफ़ा ऐसे होते हैं, ठीक है। लेकिन सबक ज़रूर लें सवाल को। इसीलिए कहा कि ये तो छोटे सवाल है ना, बड़े सवालों के अंदर यहीं से तो मार पड़ेगी आपको अगर आप बात नहीं मानेंगे। कौन सी वाली? सबसे पहले रिक्वायरमेंट पढ़ के दो दफ़ा सवाल को पढ़ो, फिर करना शुरू करो, ठीक है। तो उम्मीद है पढ़ोगे आइंदा सवाल को अच्छे से, ठीक है। अच्छा, ट्वेंटी परसेंट रिड्यूसिंग बैलेंस है, तो भाई आज तो माशाल्लाह माशाल्लाह ओपनिंग ऑलरेडी आ रहा है। तो सबसे पहले ओपनिंग की डेप्रिसिएशन निकालनी है, और चूंकि स्ट्रेट लाइन मेथड है तो इसी opening cost of all assets जो लेजर की डेबिट साइड पे नजर आ रही है नौ सौ, इसी के ऊपर रेट लग जाना और कोई फ्रैक्शन नहीं लगना। तो ऑन ओपनिंग तो कॉस्ट है नौ सौ, अभी तक तो कॉस्ट ही चल रहा है, तो मैंने एक बार वो लिख दिया है opening cost of all into rate, बार बार मैं नहीं लिख रहा, लेकिन आपने याद रखना है क्योंकि जब, अ, डिस्पोजल आएगा तो यहीं पे थोड़ी चेंज आनी है, जब रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड बनेगा तो यहीं पे थोड़ी सी चेंज आनी है। ओके, तो nine hundred into twenty percent into into शिंटू कुछ नहीं, यहाँ पे कभी भी फ्रैक्शन कुछ नहीं लगाना जी, वन एटी। उसके बाद दो एडिशंस हैं, वन एटी स्ट्रेट लाइन मेथड है लेकिन रेजिडुअल वैल्यू गिवन नहीं है तो माइनस जीरो करके टाइम ज़ाया क्यों करें हम, ठीक है। इंटू ट्वेंटी परसेंट इंटू एक मई को आया है, पहले चार महीने ये एसेट था नहीं, तो कितने महीने रहा, आठ बटा बारह, एग्जैक्ट ट्वेंटी फोर। नेक्स्ट है जी दूसरा एडिशन है एक सौ तीस का, कॉस्ट है इंटू ट्वेंटी परसेंट, ये कब आया, कल जाएगा भी सही एसेट, अभी तो सिर्फ आ रहा है ना, कल जाएगा। तो कल वो काम है जो आपने पहली बार देखना है ज़िंदगी में, इंट्रो के अंदर नहीं देखा हुआ, ठीक है ना। लेकिन वो असल में मुझे आज लगा कि शायद इसको तेज़ कर गया तो कल वो भी समझ नहीं आएगा, तो सुकून से आज इसको पक्का कर लिया, अपने हिसाब से कर लिया। कल डिस्पोजल स्ट्रेट लाइन वाला हम ख़त्म कर देंगे विद एक्सट्रैक्ट्स इंशाल्लाह, ठीक है। फिर टाइम बच गया तो रिड्यूसिंग बैलेंस का एक बेसिक सा सवाल, वो जो मैंने कहा नहीं कि एक सवाल में दोनों मेथड्स अप्लाई करने हैं वो करवाऊंगा, शायद वो सवाल करवा दूं ताकि अगला मेथड शुरू हो जाए। तो फिर परसों उस मेथड को करके उसका डिस्पोजल, और फिर इस तरह से एक्सचेंज, आ, मतलब माना कि पहला हफ्ता मैंने बोला है बेसिक कॉन्सेप्ट है, लेकिन सारे ही बेसिक नहीं है ना, अब मिक्सचर चल रहा है ना। अब पहले दो तो वो लेक्चर थे जो आपने पहला, असल में तो मैं इंट्रोडक्शन देता रहा ना कल, तो सब्जेक्ट पेपर में है क्या, कैसे पेपर, आप पीआरसी से आए हैं, ठीक है। लेकिन देखा जाए तो अब वो कल का आधा लेक्चर और आज का लेक्चर ही सिर्फ इंट्रो वाला था। अब कल डिस्पोजल शुरू हो जाना है तो वो तो इंट्रो का नहीं है। फिर बीच में अगर रिड्यूसिंग बैलेंस शुरू होता है तो वो फिर इंट्रो वाला है, लेकिन जब उसका डिस्पोजल आएगा तो वो नहीं है। फिर एक्सचेंज ऑफ एसेट मैंने शुरू कर देना है, वो आपने इंट्रो में नहीं पढ़ा हुआ। फिर उसके बाद चेंज इन एस्टीमेट पढ़ा हुआ है, change in estimate, change in estimate भी नहीं पढ़ा हुआ, वो सारा कुछ इस हफ्ते में करना है। तो कुछ चीज़ें बेसिक इंट्रो वाली हैं और कुछ चीज़ें बस उसी को, लेकिन एफ ए आर वन के हिसाब से वो बेसिक बेसिक चीज़ें हैं इस टॉपिक के हिसाब से। बैग तब बंद करना है जब मैंने कहने को क्लास है, तो आराम से बैठो, फिर खबरदार बैग बंद किया तो जानते नहीं तुसी <clears throat> जी। तो इंटू बातें सर ज़्यादा ना करें, कम बातें किया करें, नमाज से भी जाना है। चलें जी, फाइव बाय, सही आप सही कह रहे हैं सब, मैं ज़्यादा बोल रहा था।
आज इलेवन कर लें, चलो एक और कदम आगे बढ़ गए। Slow poison you know round कर दिया जी हमने, ठीक है, कर सकते हैं, गलत नहीं है ये। बोलो दो सौ पंद्रह एंट्री कराओ, डेप्रीसिएशन एक्सपेंस दिमागों में डेबिट मांगा नहीं है उसने, रेलेवेंट लेजर भी कहे तो हम डेप्रिसिएशन एक्सपेंस का लेजर नहीं बनाएंगे, तो दिमागों में जो नहीं है, जहां पे खाली जगह है वहां पे कोई एंट्री भी फेंक दो, डेप्रिसिएशन एक्सपेंस डेबिट फेंक दो, ठीक है। और अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन दो सौ ते पंद्रह, यहां पर डेप्रीसिएशन वर्किंग नंबर वन का रेफरेंस दो, इकतीस दिसंबर बारह लिखो और इकतीस दिसंबर बारह पर इन लेजर्स को क्लोज करो, कैरी डाउन बैलेंसिंग। हाँ जी कितने हैं टोटल? अब वो मैं नहीं बना रहा बॉक्स, ठीक है ना, बस अब ऐसे ही काम चलेगा। वन टू वन ज़ीरो और इधर भी वन, अ, कितना आ गया, फाइव फाइव सिक्स वन। हो हो जगह घट हो गई है, तो इसी को इंशाल्लाह आप कल कंटिन्यू करेंगे, पाँच मिनट रह गए, नमाज में भी जाना है। तो फाइव वन, अच्छा वैसे ज़बानी कलामी सुन लें, और वही वही आखिरी क्लास के आखिरी लम्हात में थोड़ी सी माफ़ी। अच्छा जी, मैंने भी तो आपको सज़ा नहीं दी, मैं तो डेढ़ डेढ़ घंटा खड़ा कर देता हूँ बच्चों को, जैसे कोई छुट्टी करे, कोई होमवर्क ना करे कोई, लेकिन आपको अब रमज़ान में थोड़ा पैकेज लगा हुआ है, माफ़ी लगी हुई है, अगर आप नहीं करेंगे तो। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ा है कि आप ना करें, आपने अपना फ्यूट्यूरे के साथ तो नहीं ना खेलना, फ्यूट्यूरे के साथ नहीं खेलना आपने, ठीक है जी। बच्चों ओपनिंग बैलेंस अगले साल, क्लोजिंग बैलेंस अगले साल ओपनिंग बनेगा और ओपनिंग की डेप्रिसिएशन आएगी अगले साल में, और कोई एडिशन नहीं है तो फिर भी लेजर आगे बढ़ेगा। ओपनिंग कॉस्ट बारह दस यही क्लोजिंग बन जाएगी और ये ओपनिंग डेप्शन ये सेम नहीं रहेगी, इसमें एक साल की डेप्शन और पड़ जाएगी, ठीक है। चलो एक साल का सिर्फ एक्सट्रैक्ट देख लो, इनकम स्टेटमेंट, दूसरे साल को फिर आप पूरा कर लाना, ठीक है ना। ओके, बहुत ज़्यादा ही आसान नहीं था यार ये तो आज का लेक्चर, बोर हो गए आज हम, है ना, बोर हुए हैं ना, कल इंशाल्लाह नहीं होंगे, डिस्पोजल ने आना है और छाना है। तो डेप्रीसिएशन एक्सपेंस दो हज़ार दस का टू वन फाइव है और बैलेंस शीट की अगर बात करें तो पता नहीं रिक्वायर्ड है या नहीं है, मैंने तो लिख दिया है, ठीक है, एक्सट्रैक्ट्स बना रहा हूँ मैं तो जी। ये पहला साल, चलें एक मिनट ज़रा पूरा कर लें। एसेट की कॉस्ट कितनी है बारह सौ दस और अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन इसमें से लेस होनी है, वो कितनी है जी फाइव सिक्सटी फाइव। बुक वैल्यू कितनी नज़र आएगी Six four five. अब तेरह कर लोगे कंप्लीट, ठीक है। ये बारह कितने बच्चों का बिल्कुल सही था? कितने बच्चों का बिल्कुल सही था? अच्छा, किसकी, किसका सही नहीं था? दो तो वो तीन बच्चे आ गए ना दस परसेंट वाले, उनके अलावा किस किस का सही नहीं था? जी वो तो ठीक है, लेकिन वैसे कह रहा हूँ कि गलती जिनकी है वो शेयर करें ना, गलती क्या है, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ किस किस का सही नहीं था, क्या गलती की इधर है? अच्छा इधर फ्रैक्शन लगा दिया था, ओपनिंग नहीं लिखा था। ओके गुड जी, राउंडिंग को गलती नहीं है बेटा, वो सही है, फिर आपका हाथ खड़ा करना ही नहीं बनता था जी। चलें जी, अब पाँच मिनट रह गए हैं, इसको पूरा करेंगे इंशाल्लाह कल। सिर्फ एक डेप्रिसिएशन एक्सपेंस निकालना बाकी है, ओके, और एक्सट्रैक्ट्स पूरे कर लेने हैं। बाकी आपको होमवर्क मैंने बता दिया है। ज़िंदगी रही तो कल होगी मुलाकात। अल्लाह हाफिज़।